Welcome to the seventh episode of Challenge Your Understanding series. इस एपिसोड के अंदर एक सिचुएशन डिस्कस करेंगे जहाँ पे हमारा RefractiveIndex कंटिन्यूसली रेडियल डायरेक्शन में चेंज होगा। RefractiveIndex के कंटिन्यूस वेरिएशन पे एक प्रॉब्लम आईआईटी के अंदर 1995 में आई है, जब आईआईटी सब्जेक्टिव होता था। इस प्रॉब्लम के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्चुअल पार्ट है, जिस वजह से मैंने इसे इस सीरीज़ में इंक्लूड किया है। तो एपिसोड को एंड तक देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अब तक ये सीरीज़ आपको यूजफुल लग रही है then like and share it with your friend. सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन से प्रॉब्लम को डाउनलोड कीजिए। ये एक सब्जेक्टिव प्रॉब्लम है, कैलकुलेशन में हल्का सा टाइम लगेगा और जहाँ भी आपको अप्रोक्सीमेशन की ज़रूरत लगे आप अप्रोक्सीमेशन लीजिए और इस प्रॉब्लम के आंसर निकालिए। इस उम्मीद के साथ आगे बढ़ते हैं, क्या आपने सारे एफर्ट लगा लिए। यहाँ पे एक लेज़र बीम गिवन है और ये लेज़र बीम आपके पास स्पेरिकली सिमेट्रिक मीडियम के अंदर प्रपोगेट कर रही है। जहाँ पे एक स्पीयर रखा हुआ है, उस स्पीयर की रेडियस आपको गिवन है और RefractiveIndex का जो वेरिएशन है वो रेडियली हो रहा है इस तरीके से that RefractiveIndex is directly proportional to the radial distance, ठीक है। और ये लेज़र बीम किसी एक मोमेंट पे जब ये आपके पास सेंटर से आर नॉट डिस्टेंस पे है तो रेडियल डायरेक्शन के साथ 30 डिग्री का एंगल बना रहा है। और हमें चाहिए कि मिनिमम डिस्टेंस कितनी होगी इस लेज़र बीम की स्पीयर के सरफेस से। ये हमारा पार्ट है। अब जैसे जैसे ये आग इधर पास आएगा, ये आपके पास इस तरीके से बेंड होगी जैसे इस डायग्राम में दिख रहा है। तो जैसे ये मिनिमम सेपरेशन वाले केस में आएगी यहाँ कहीं, उस मोमेंट पे ये रे और ये दोनों एक दूसरे के साथ 90 डिग्री पे आ जाएँगे। ये कुछ हालात होगी, ठीक है। और ये डी कितना होगा ये मुझे कैलकुलेट करना, और डी की वैल्यू बेसिकली सरफेस से मेजर करनी। मैं पहले ये निकालता हूँ, उसमें से कैपिटल आर माइनस कर दूँगा तो आंसर आ जाएगा। तो क्या सॉल्व करना है ये पता लग गया। अब आते हैं कैलकुलेशन वाले पार्ट पे, ठीक है। तो मैं इस सिचुएशन को दोबारा दिखा रहा हूँ। डी आर नॉट, मैंने एक जनरल किसी जगह पे जब आर डिस्टेंस पे था उस मोमेंट पे लेट सपोज ये रेडियल डायरेक्शन के साथ इसका जो एंगल है वो मेरा आई एंगल बना रहा है, और जब ये थोड़ा सा दूर जा रहा है, मैं डायरेक्शन ऐसे मान रहा हूँ कि ये मिनिमम से मैंने मिनिमम डिस्टेंस डी पे इसको टेंजेंशियल डायरेक्शन में प्रोजेक्ट किया तो इस तरीके से जाएगा। लॉज ऑफ रिवर्सिबिलिटी से मैं उल्टा सोच सकता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ से R plus D R distance पे बात करें तो मान लेते हैं सपोज ये एंगल बन रहा है हमारे पास आई प्लस डी आई। जब आप आर के अंदर एलिमेंटल चेंज करोगे तो रेडियल डायरेक्शन के साथ भी एंगल एलिमेंटली चेंज हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे क्या है कि इन सारी चीज़ों के अंदर रिलेशन चाहिए और यहाँ पे रिलेशन मुझे लॉज ऑफ रिफ्लेक्स रिफ्रैक्शन से मिलेंगे। और लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या बोलते हैं, mu times sine I is equal to constant, यही होता है। बस इसी को यूज़ करना है, लेकिन थोड़ा सोच समझ के भाई देखिएगा। ये मैं दो पॉइंट कंसिडर कर रहा हूँ, आराम से देखिएगा। एक पॉइंट मैं यहाँ कंसिडर कर लेता हूँ P और एक पॉइंट यहाँ कंसिडर कर रहा हूँ Q। तो मैं P और Q पे Snell'sLaw से लिखना चाह रहा हूँ कि भाई म्यू साइन थीटा कांस्टेंट होता है, ये लिखना चाह रहा हूँ। देखिए कैसे लिखते हैं। यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा आपके पास, यहाँ RefractiveIndex, यदि मैं प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के मान लेता हूँ तो यहाँ के टाइम्स म्यू होगा, तो यहाँ पे के टाइम्स ये सॉरी के टाइम्स आर होगा यहाँ पे पहले वाले पे, तो दूसरे वाले पे आ जाएगा RefractiveIndex के टाइम्स आर प्लस डी आर। ये दोनों के RefractiveIndex में डिफरेंस रहेगा भाई पी और क्यू पे, ठीक है। RefractiveIndex is directly proportional to radial distance, ये आपको गिवन था। अब देखिए जब आप ये वाला रूल लगाते हो तो ये जो एंगल आप मेजर करने वाले हो दो बार, ये दोनों बार एंगल दो पैरेलल लाइन के साथ मेजर होना चाहिए। यही इस प्रॉब्लम की सबसे खास बात है। समझ में आ रही बात मैंने क्या बोला? यदि आपने यहाँ पे क्यू में जो एंगल बनाया वो आप पास आई प्लस डी आई लिखा और आप बोलना चाह रहे हो कि के टाइम्स आर प्लस डी आर, ये हो गया RefractiveIndex मल्टीप्लाई बाई हमारे पास sine I plus D I. तो जब आप इसको इक्वेट करोगे पी वाले के साथ तो पी वाले लाइन इस वाली लाइन के साथ पैरेलल होनी चाहिए, यानी कि ऐसे लाइन होनी चाहिए। एक जो आप लाइन ड्रॉ करोगे वो लाइन इसके साथ पैरेलल होनी चाहिए, अदरवाइज आप ये लिखने का हक नहीं है। ये लाइन, ये लाइन जो मैंने खींची है ये बेसिकली सी क्यू लाइन के पैरेलल है। अब आपके पास आपको एंगल लिखने की आज़ादी है, ठीक है। अब आप इसको इक्वेट कर सकते हो। किसकी इक्वेट करोगे? आप लिखोगे के टाइम्स आर साइन, बेटा रेड वाले लाइन सी क्यू लाइन के पैरेलल है तो इसके साथ कितना एंगल बना रहा है वो एंगल आपका मेजर होगा यहाँ पे। अब वो एंगल कितना है, यानी कि हम बात करें इस एंगल की कि ये एंगल कितना होने वाला है। तो थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूँ कि ये एंगल मेरे पास अल्फा है, तो ये एंगल भी अल्फा हो जाएगा, पूरा आई था तो ये आपके पास हो जाएगा आई माइनस अल्फा। कितना हो जाएगा मेरे पास, I minus alpha. ये इक्वेशन नंबर वन। भाई इक्वेशन समझ में आई कैसे लिखा है? आप गलती से भी के आर मल्टीप्लाई भी साइन आई नहीं लिख सकते, वो लिखोगे तो आंसर कभी नहीं आएगा। बस यही इस प्रॉब्लम की सबसे खास चीज़ थी। अब आगे का पार्ट पूरा कैलकुलेशन वाला है, उसको देखते हैं कि कैसे सॉल्व करना है। इसमें आप के से के को कैंसिल आउट कर सकते हो। यदि आप के से के को कैंसिल आउट करते हो और इस इक्वेशन में इधर लेके आ रहा हूँ भाई, ये लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे आर प्लस डी आर और इधर वाले आर को मैं नीचे ले आता हूँ, उधर मेरे पास बचेगा sine I minus alpha, alpha हालांकि बहुत ही छोटा एंगल है, divide by sine I plus D I. आपको पता है कि यहाँ पे समहाउ आपको आर और आई के साथ रिलेशन चाहिए, तभी तो आप फाइनली इंटीग्रेट करके एक इक्वेशन बना पाओगे जो इन दोनों को रिलेट करेगी। तो अब आगे सॉल्व करते हुए देखते हैं कैसे करना है। यहाँ पे मैं इसे लिख सकता हूँ one plus D R divide by R. उधर साइन ए माइनस बी का फॉर्म लगाते हैं तो ये बन जाएगा sine A cos B minus cos A sine B. ठीक है, नीचे साइन ए प्लस बी का लगा देते हैं तो आपके पास बन जाएगा sine I cos D I, D I और अल्फा दोनों ही बहुत ही छोटे एंगल है बेटा, कॉस आई और साइन डी आई। ठीक है, अब यहाँ पे आपको पता है कि जब एंगल बहुत छोटा होता है तो कॉस थीटा वन के इक्वल हो जाता है और साइन थीटा थीटा के इक्वल हो जाता है। तो बस इस अप्रोक्सीमेशन को मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ साइन आई कॉस अल्फा की जगह मैं लिख सकता हूँ वन कॉस आई और साइन अल्फा की जगह मैं लिख सकता हूँ अल्फा। नीचे देखो क्या आएगा, sine I cos D I की जगह लिख सकता हूँ one cos I sine D I की जगह मैं लिख सकता हूँ डी आई। इधर आपके पास one plus D R upon R. एक काम करता हूँ मैं ऊपर नीचे से साइन आई को कॉमन ले लेता हूँ, तो ये बनेगा one minus alpha cot I divide by one plus D I cot I.
यही हालात है हमारे पास। क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं भाई, तो कुछ ऐसा दिखेगा हमारे पास, one plus D R upon R plus D I cot I plus D R upon R multiply by D I cot I. ये लेफ्ट हैंड साइड में बचेगा और राइट हैंड साइड में बचेगा मेरे पास one minus alpha cot I, यही बच रहा है। और यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये दोनों पार्ट वन से वन कैंसिल आउट हो जाएँगे और डी आई और डी आर बहुत ही छोटे हैं, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ऑलमोस्ट ना के बराबर है, तो मैं इसको टेंस टू ज़ीरो ले सकता हूँ। अब रिमेनिंग पार्ट को मैं आगे लिख रहा हूँ भाई, रिमेनिंग पार्ट को लिखते हैं तो हमारे पास आ रहा है डी आई कॉट आई। उधर के साइड में देखो भाई क्या बचा हमारे पास, इधर के साइड में एक और चीज़ बच गई, वो है हमारे पास डी आर अपॉन आर। उधर देखो, अब मैं अल्फा और कॉट आई की बात कर रहा हूँ। देखिए भाई अल्फा और कॉट आई इस पार्ट पे बात कर रहा हूँ, मेरा फोकस अब इस पार्ट को लिखने पे, इस पार्ट को कैसे लिख रहा हूँ, इधर देखिए ये हमारे पास अल्फा एंगल है, मैंने डायग्राम को जूम करके आपके लिए बनाया, आप देखते रहिए। थोड़ी देर के लिए मैं इस लेंथ को एक्स मान लेता हूँ, बस थोड़ी देर के लिए इस लेंथ को मैंने एक्स मान लिया। तो क्या मैं अल्फा को ऐसा लिख सकता हूँ, alpha can be written as x divide by R. Angle हमारे पास हो जाता है length of arc divide by radius. और ये जो छोटा सा ट्रायंगल बन रहा है जहाँ पे ये एंगल आपस 90 डिग्री है और ये angle I plus D I है, तो ये भी आई प्लस डी आई होगा, जिसमें ऑलमोस्ट आई लिख सकता हूँ, क्योंकि इस ट्रायंगल से यदि मुझे लिखना हो, मैं यहाँ पे साइड के रेशियो की बात कर रहा हूँ, तो cot I plus D I या फिर कॉट आई की बात करूँ तो कॉट आई क्या लिख सकता हूँ, कॉट आई हमारे पास हो जाएगा बेस, दैट इज यहाँ पे ये लेंथ डी आर, तो ये आ जाएगा D R D R divide by perpendicular that is x. तो यदि मैं बात करूँ alpha multiply by cot I की, alpha multiply by cot I, तो alpha multiply by cot I को आप अप्रोक्सीमेटली कितना लिख सकते हो, D R divide by R, x x cancel out हो जाएगा। तो ये वैल्यू अब मैं नीचे पुट कर रहा हूँ बेटा, ठीक है।
इसे मैं लिख सकता हूँ D R divide by R. बस इसको मैं राइट साइड में भेज रहा हूँ, तो हमारे पास हालात कुछ ऐसी हो गई दैट डी ये cot I D I is equal to minus two times one upon R D R. Now integrating both side. अब लिमिट की बात करो भाई, जब इधर मैं एंगल की लिमिट, एंगल आपके पास 90 डिग्री है, एंगल आपके पास जब 90 डिग्री है तो आर की वैल्यू कैपिटल ये स्मॉल डी की इक्वल है, और जब एंगल किसी मोमेंट पे थीटा हो जाता है उस मोमेंट पे ये डिस्टेंस are not हो जाती है। आपने are not ही लिखा है ना, यही हालात ऊपर देख लो भाई, यही सिचुएशन है। ये आप पास एंगल 90 डिग्री होने पे, अच्छा अब यहाँ पे आप आई की बात करो तो आई हमेशा मैंने रेडियल डायरेक्शन के साथ मेजर हुआ है, ठीक है। तो रेडियल डायरेक्शन के साथ आपके पास 90 डिग्री एंगल होने पे ये आपस डी आता है और थीटा होने पे are not आता है, ठीक है। अब इंटीग्रेशन की बात करते हैं। कॉट आई का जो इंटीग्रेशन होता है वो हमारे पास होता है एल एन साइन आई, तो ये यहाँ पे इंटीग्रेशन की बात हो गई। अब पुट करेंगे limit, lower limit 90 degree, upper limit हमारे पास थीटा। राइट साइड में टू बाहर आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास एल एन आर। लिमिट इसमें भी पुट करेंगे डी से are not. Limit यदि यहाँ पे मैं पुट करूँगा तो लिमिट पुट करने पे क्या बनेगा, ये बन जाएगा मेरे पास R naught divide by D. Log A minus log B को लॉग ए अपॉन बी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इधर भी हमारे पास ये बन जाएगा L N sine theta minus L N ninety degree बन जाएगा, ठीक है भाई। तो आपके पास ये आ गया एल एन साइन थीटा, उधर के साइड में दिए मैं माइनस टू को अंदर ले जाता हूँ तो इसे ऐसा लिख सकता हूँ L N D upon R naught, जैसे उल्टा करता हूँ माइनस हट जाता है और ये टू ऊपर जाके स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास रिलेशन क्या आ गया, D is equal to R naught under root sine theta, D is equal to R naught under root sine theta. तो ये मेरे पास आंसर है इस प्रॉब्लम का। देखो भाई क्या क्या गिवन है, Are not की जो हमारे पास वैल्यू गिवन है वो हमारे पास है फिफ्टी रूट टू और थीटा गिवन है थर्टी डिग्री। ये दोनों पुट करते हो तो डी कितना आ जाता है, डी की वैल्यू आ जाती है fifty root two multiply by sine thirty का रूट लोगे तो वन अपॉन रूट टू, तो ये बन जाएगा फिफ्टी, ठीक है। और इस सेंटर से डिस्टेंस है तो आपके पास आर मिनिमम फ्रॉम सरफेस वो कितनी हो जाएगी, सरफेस से मिनिमम डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 50 minus capital R that is 10, तो ये आ गया 40 सेंटीमीटर। तो हमारा आंसर है 40 सेंटीमीटर, ठीक है। इस एपिसोड में जो आपको सीखने को मिला है वो ये है कि जब अपन mu sine theta equals to constant लिखते हैं तो ये आई जिन भी लाइन के साथ आप मेजर करते हो वो सारी लाइनें एक दूसरे के साथ पैरेलल होनी चाहिए, तभी आप ये लिख सकते हो, ठीक है। बाकी आपसे जो भी कैलकुलेशन मिस्टेक हुई होगी वो आपको समझ आ गई होगी। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक अपना ख्याल रखिए और जिंदा रहिए।